हे प्रिवान विल्कम बैक तो रूची जैस को और नर तो कैसे हैं अप लोग आई होप आपसे बहुत अच्छे होंगे तो आज मैं अगेन आपके साथ अपना बैंगल कलेक्शन पार्ट 3 शेयर कर रहे हूं तो यह देखिए और आज की कलेक्शन की सबसे अच्छी बात यह है क देखिए यह मल्टी कलर के कड़े हैं और आज कल ऐसे कड़े तो बहुत सदा ट्रेंड में भी हैं सब यह ऐसे कड़े पहन रहे हैं तो आप भी ऐसा कुछ देख सकती हैं आपको यह आपके लोकल मार्केट में मिल जाएगा और अगर आप चाहें तो आपको यह ऑनलाइन भी मिल जाएगा तो यह देखिए यह कुछ इस तरह से है और यह बहुत प्यारे कड़े हैं रियल में बहुत अच्छे लगते हैं आप इसको दो-दो कड़े दोनों हाथ में ऐसे ही डाल सकती हैं विदाओट चूडियां भी यह तो भी अच्छी लगेंगी यह देखिए यहाँ पर मैं आपको इसे पहन के भी दिखा रही हूँ कि पहनने के बाद कैसे लगते हैं और इसके सबसे अच्छी बात यह है कि मल्टी कलर्स के हैं तो हम इसे किसी भी कपड़े के साथ आसानी से मैच करके पहन सकते हैं यह देखिए इस तरह से और बहुत प्यारे कड़े हैं और निक्स्ट मेरे पास यह और यह है लाख की चूड़ियां यह लाख के कड़े बहुत प्यारे कड़े हैं अगर आपने आस तक कभी नहीं ट्राय किया है लाख के चूड़ियां तो आप जरूर से ट्राय करिए आपको बहुत पसंद आएंगा तो यह देखिए यहां पे इ एक हाथों में पहन सकती हैं आप इसे सेट बना के दोनों हाथों में पहन सकती हैं आप इसे अलग अलग भी पहन सकती हैं एक चूड़िया ये कड़े करके ये पूरे ऐसे आया हैं जो कि बहुत जादा प्यारे लगते हैं सिंपल हैं मगर बहुत प्यारे कड़े हैं ये तो ला भी खराब हो जाती हैं यह देखिए यहां पर मैंने इसे एक हातों में पूरे ऐसे सेट में पहने तो शायद एक कम अच्छी लग रही होंगी तो आप इसको ऐसे मिक्सेंड मैच करके पहन सकते हैं भी मैं आपको आगे दिखाऊंगी कि इसको आप कैसे पहनेंगे तो और भी जादा प्यारे हैं यह देखिए इसमें दो ऐसे कड़े दिये हुए हैं इसको आप सिंगल पीस भी पहन सकती हैं सूट में इसको पहनेंगे आप तो जादा ही खिलके आएंगे जादा ही अच्छे लगेंगे तो अगर आप भी ऐसा कुछ लेती हैं तो आप इसको एक एक पी चूडियां भी लाग की चूडियां वैसे बहुत प्यारी होती है और यह देखिए हैं पर मैं इससे पहन क्या आपको दिखा रही है और सबसे अच्छी बात इसका कलर बहुत प्यारा है डाक यलो में एंड यह देखिए उसी सेट का यह चार पीस है ऐसा मरून और ब्लैक के बहुत प्यारे कड़ें आप इसको दो-डो कड्य दोनों हातों मैं पहन सकती है ऐसा कुछ suspect में मार्कट में guardians इसको भी आप जाता तर सूट में ही पहनेंगी तो अच्छा लगेगा साड़ी में भी पहन सकते हैं साड़ी में आप इसमें कुछ काज की चूड़िया मिलाके पहनें एंड यह देखिए दो पीस ऐसा है जिसमें पूरे में मिरर वर्क किया हुआ है यह देखिए जिसमें बहुत अच्छी शाइनी आ रही है अब इसको ऐसे भी मिक्स करके पहन सकती है मैच करके अपने कपड़ों के साथ ही बहुत प्यारा लगेगा लेकिन आपको इसकी खास केयर करनी पड़ेगी एक्स्ट्रा केयर देनी की ज़रूत पड़ेगी क्योंकि बहुत जादा नाज़ुक होते हैं लाव की चूड़ियां बहुत जल्दी तूट जाते हैं पानी में भीगने पर भी और इस कलेक्शन का अगला कड़ा है मेरा ये जो कि चार के सेट में आया है और ये बहुत प्यारा है और यूनीक साबी है इसलिए और ये और भी प्यारा लग रहा है ऐसे कड़े मैंने कम ही देखे हैं तो ये बहुत प्यारा है अगर आप भी इसको देखेंगी तो आपको भी ऐसा ही लगेगा शायद ये फोन पे या कैमरे पे अच्छे से नहीं दिख पा रहा है मगर रियल में ये बहुत ज़्यादा प्यारा है ये देखिए और इसमें जो डिजाइन हुई है उपर तरफ वो बहुत ज़्यादा प्यारी है ये देखिए और ये देखने में बिल्कुल रियल गोल्ड लगता है अगर आप भी ऐसा कुछ पहनने की शौखीन है तो आप देख सकती है ऐसा और ये पहनने के बाद बहुत प्यारा लगता है और अगर आप इसको mix and match करके पहनती है चूड़ियों के साथ तो आप ट्राय करिए कि आप इसे plain चूड़ियों के ही साथ mix and match करें तो ये ज़्यादा खिल किया आएगा ये देखिए कुछ इस तरह से और ये पहनने के बाद बिल्कुल लगता है कि ये रियल गोल्ड है तो अगर आप भी शौकी ने ऐसे चीजों की तो आप देख सकती है आपको बहुत प्यारा लगेगा पहनने के बाद ये कुछ इस तरह से है और नेक्स्ट है ये मेरे पास जो की पार्टी वियर कंगन है ये भी अच्छे हैं तो आप ऐसा कुछ भी देख सकती है अपने लिए औ तीज में पहनने के लिए तो आप ऐसा कुछ भी देख सकती है इसमें इसमें बहुत अच्छी शाइनिंग है और इसमें पूरे कड़े में स्टोन वर्क किया हुआ है जो कि बहुत अच्छा लगता है देखने में और आप इसे ऐसे व्रत में फेस्टिवल में पहनेंगे तो यह भी बहुत प्यारे हैं अप इसको भी एक बड़ ट्रह कर सकती यह थोड़ी से पतले क्ड़े हैं ये देखिये यह चूड़ियाइन जी होती है उस तरह से हैं अगर। तो आप ऐसा भी कुछ देख सकती हैं इसको भी किसी भी कलर के कपड़े के साथ आसानी से मैच करके पहन सकती हैं बहुत प्यारा लगेगा कि इसमें पूरे में स्टोन वर्क किया हुआ है तो इसलिए और भी अच्छा लगता है और अच्छी शाइनिंग भी आती है यह देखिए कुछ इस तरह से आगे मैं इसको पहन के दिखाऊंगी आपको यह देखिए यह पहनने के बाद और खिल के आते हैं तो आप भी अपने लिए कुछ ऐसा ले सकती हैं यह आपको इसली कहीं भी मिल जाएगा चाहे आप आउनलाइन ले चाहे आफ लाइन ले यह आपको कहीं भी मिल जाएगा क्योंकि ऐसे कड़े तो हर जगा ही मिल जाते हैं यह देखिए यह चार के सेट में आया हुआ है तो आप दो दो दुनों हाथों में पहन सकती है और नेक्स्ट मेरे पास है यह कांच की चूड़िया है जो की मल्टी कलर की कांच की चूड़िया है और इसमें बहुत अच्छी शाइनिंग है आप इसको सामने से देखेंगे तो आपको और भी अच्छा लगेगा इसमें बहुत जादा अच्छी शाइनिंग है इसमें बहुत देखने में बहुत अच्छा लगता है इसको भी आप पार्टी वियर के लिए ले सकती है और अगर आप किसी वरत में करवा चौथ में तीज में ऐसा पहनना चाहती है तो भी आप ऐसे ऐसे कांच की चूड़िय ले सकती है तो यह देखिए कुछ इस तरह से है बहुत प्यारी चूड़िया है बहुत जादा प्यारी चूड़िया है आप भी अपने लिए कुछ ऐसा देख सकती है यह पहनने के पाद और भी प्यारी लगती है यह देखिए आप चाहें तो इसको प्लेन चूडियों के साथ मैच करके पहन सकती है तो यह और भी खिल के आएगा यह देखिए मैं अभी आपको ऐसे इसको पहन के दिखा रही हूँ और आज की कलेक्शन के मेरे सारे जो बैंगल्स थे वो बिल्कुल नए थे एक दम से पैख थे तो उसे मैंने आपके सामने अन्बॉक्सिंग किया है तो सारे ही कड़े बहुत अच्छे हैं तो आप भी अपने लिए कुछ ऐसा देख सकती हैं अगर आप करवा चौजय तीज के लिए अपने लिए कुछ देख रही है पहनने के लिए तो तो यह रही है आज की मेरी वीडियो और उमेद करती हूँ आपको पसंद आया होगा और अगर पसंद आया हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब टू माई चैनल थैंक् थैंक्स फो वाचिंग